अभी हम लोग जहां पर पहुंचे हैं देखो यह सरवर है इसका नाम है कुस्म सरवर कुस्म सरवर मतलब क्या है यही पर राधाराणी अपना सक्षियों को साथ में यही पर आया करती थी और यहां पर बड़े सुंदर-सुंदर फूल खिलता था हमारे सास्तर में बरन आता है कि हमें पता एक ब्रिख्य में एक ही फूल आ सकता है दो तरका फूल नहीं लेकिन ब्रिंदा देभी कृष्ण से बाग लिए एक ब्रिख्य में बेली चैमेली जुई और माधवी सारे फूल एक ब्रिख्य में किलता था हमें पता एक ब्रिख्य में एक तरका ही फाल हो सकता ह लेकिन यहाँ पर एक बिख्य में पपिता भीए, किकुम भीए, खेले भीए, अंगूर भीए, एक बिख्य में यह पृंधावने ही संभवेगा उसक तक ली कि विखे में हर तरका पता किलता था कियों कृष्ण सेवा के लिए ये ब्रिंटादेवी बड़ी सुंदर सुंदर यहां पर मनुर्या में स्थान प्रकट कर देती थी और यहीं पर राधाराणी सक्खियों को साथ में आती थी आकर के सुंदर सुंदर पुस्पों को चैन करते तो यह सुन्दर माला बना करें कि कृष्ण को राधाराणी पहनाय करती इसलिए यह सरवर का नाम है कुसुम सरवर की उसको पास में नारद कुंड़ यहां पर तील चार दिन अगर परिक्मा रुके न तब जा करके अच्छे तरसे दर्सन कर सकते हो इसलिए यहां पर नारद क जब संकर जिसे उनने अश्टकालिय लिलाओं को स्रवर किया कैसे ब्रज गोपियां कृष्ण की सेवा करते हैं अभी नारद जी की मन में इच्छा हुई हम भी राधा कृष्ण की सेवा करें लेकिन किसकी कृपा में प्राप्त होगी तब उनने संकर जी बोले ब्रिंदा द अबर्ध नहीं जब तक गिरिराज की गृपा नहीं होईगा तब तक कोई भी कृष्ण लिला में प्रवेश्ण नहीं कर सकते हैं इसलिए इसलिए नारद जी यही पर आश्रे करते हुए यही पर उनने सादन बजन किया और यहीं पर ही उनने जैसे धुर्वजी को मा जो प्रलाद को मा जो कयाद थी तो यहीं पर लेकर के आये और जब तक लेकिन कयाद दो स्त्रियां तो बात भूल जाती है यह प्रणलाद महाराज बच्चों कह रहे हैं बच्चों ने जो पुछा प्रणलाद तेरे को इतने मिठी-मिठी प्यारी-प्यारी कथा कहां से सुनने को मिली इस संधा अमर्क हमारी गुरुदेव है, संधा और अमर्क मतलव क्या, संधा मतलव साड, अमर्क मतलव बंदर, मतलव है जो गुरू भगवान की भक्ति की सिख्या नहीं देखर कहें के एटीय में काड बनाते हैं क्यों पैसा कमाव खाओ और बच्चे जन्मा देकर मर जाओ प्रलाद कहते हैं वो गुरु नहीं वो सब के सब साड़ और बंदर है वो गुरु कहने का लाइक ही नहीं कहते हैं गुकार अंधकारत्वात रुकार तस्य निरदक गुरु तो हिर्दय में दिब्व ज्ञान को प् इसलिए प्रलाद ने क्या सिख्या दिया भगवान की भक्ती बुढ़ापा में नहीं होता हैं कुछ वमाता है। इसलिए सास्तर हम बताया जो भक्ती है न यह बच्पन से करनी चाहिए इसलिए उनने के स्लोग बले बले कॉमार आचरते प्राग्यम धर्मान भागवता निय दुरलवम मनुस्य जैनमम तदाभी अधुरुबम अर्थदम तक कितने बड़ी बात कहते हैं भगवान की भक्ति हम क्या जानते हैं रिटार्लाइब में साधी सुदा नवकिरिक चाकरी करके बच्चों को साधी भादी करके जो रिटार्लाइब होगा ना एक दो मला सटका ले कुछा प्रलाइब पांस साल से क्यों करें जब बड़े हो जाएंगे तब करेंगे प्रलाइब कहते हैं कोई ग्यारंटी कार्ड रखा हुआ अगर बीच मेरा आमनाम सत्य हो गया तो तब प्रलाइब ने का बच्चों ने का ने तो अगली जीवन में भजने करेगा जाने त मनुस्याल जन्मम ये तो 84 लख्याया जन्मों को बाद में एक बार मानम सेडिया ये जीवन ताकुरजी नहीं देते हैं ये तो दो बार लिखने के लिए जाओ दिखेगा वो दोनों ही जाएगा जैसे बांस जब कच्छा होना जिद्धर टेड़ा करना टेड़ा हो जाएगा लेकिन जो पक जाता है तूप जाएगा लेकिन टेड़ा नहीं होगा है फूल जब खिला हुआ रहता है ठाकुर जी की चरण में दे सकते हैं जब मूर्जा जाता है ठाकुर को सेवा में लगता है नहीं लगती है पाउदा जब छोटा होता है उखाड करके दुसरे चागा में लगा तो जम जाएगी लेकिन पाउदा बड़े हो जाने पर उखाड कर लगे या वो लगी नहीं सकता है है इसलिए कहते सठी यह में सास्त्र उठागर देखो प्रनलाद कितने साल में किया फांच साल में धुर्बजी कितने साल में भाजन किया मिरा कितने साल से भाजने कि हन्मानन जी कितने उमर में नहीं कोई बुड़ापा में कहीं ही सांस्त्र में नहीं लिका हुआ बुड़ापा में भजन होता है उन्हें भला बुढ़ापा में कुछ होने वाले नहीं हैं क्यों क्यों नहीं हो गादा प्रमान देते हैं बल जब उमर हो जाते हैं आपकुछ सब के सब तक गया तो भजने क्या करोगे आप सोयम देख लो जब ज्यादा बड़े बुडेंग हो आप 10 मिनिट बैठेंगे लिए 10 पी ओर भजन करने लिए 10 मिने जादा नहीं एक मिनिट भी मान भजन में नहीं लगेगा आक बंद करती नाथी फोती बेटा बेटी नोकरिचक आगी अब देख लेना दस मिनूट बई यही पर जागा परहिस्थान में यही पर नारद जी प्रलाद को यह दिभ ज्यान प्रदान की बच्चों भगवान की बच्पन से बच्पन से बच्पन में ऐसे छोटे बच्चे को पढ़ाओ तेरा जट क्याच कर लेता हैं किसी बुड़े को बुड़ी को बोलो कोई याद अगर याद होगा याद नहीं हो सकती है इसलिए प्रलाद यही पर उनने यह ज्यान दिया कवमार आचरते प्राग्यम जो धिमान है वो पांच साल उमर से प्रभु का भक्ति करना सूर कर देनी चाहिए और यही पर है ग्वाल तुरमा जो लाते थे यहीपर वैटी करके ठाकर जी भोजन करते तो इस पास को समय होते था हम ले लेते लेए कि समय नहीं यहां पर कृष्ण का चरण का सुन्दर सुन्दर चाहप कढ़ा हुआ तक हुए गया खूर का चाहप कढ़ा हुआ और यहां पर रत्न बेदी है जह यहां पर रतन बेदी में वहां पर है इसलिए अंदर में बहुँ शरी हम जो यहां पर करिकर हम दस पंदर दिन हम रुपते हैं गोवर्धन में हम सारे लिलास थलियों को जा जाकर दर्सन करते हैं और आप लोग तो एक दिन वे गोवर्धन परिक्वा करका आज ही वागना है अगली बार हुगा तो परिक्वा को दस दिन अगर कर लेंगे ना दस दिन कर देंगे ते जितना दर्सन और थोड़ा थोड़ा ज्यादा रहाँ अब लोग तरसन कर सकते हो इसलिए हम सब किर्तन करते करते परिक्मा करते हो जाएंगे यह कुसुम सरवर है इसका पानी अब कर दो कर दो कर दो कर दो